हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू यू आवर चैनल देशी अमानत मिर्दोस्तों आज की इस नई वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ बी एट कोर्स के बारे में जो भी छात्र बम छात्रा है तेरे अगस्त को परिच्छा दिये थे उनके लिए जो नोटिफिकेशन है वो सूचना है वो जारी कर दी गई है आपको बता दे जो भी छात्र बम छात्रा है तेरे अगस्त को परिच्छा दिये थे और उसमें वो सफल हुए थे उनके लिए जो notification जारी कर दिया गया है यानि आप be at course में नमांकन लेना चाहते हैं तो आप एक सितम्बर से बारोश का मौका दिया गया है कि एक अभी आर्ति बारा कॉलेजों काitzer कर सकते हैं दो वर्सि, वी at course में नमांकन का जो पड़किरिया है वो शुरू कर दी गई है और आपको बता दे कि नामंकन जो रेइस्टेशन पड़किरिया है उसमें जो कितने खर्च होंगे कौन से स्टुडेंट्स के लिए हो मैं आपको बता दू तो आनरक्चित छातराओं के लिए 1000 रुपे खर्च होगा और वहीं OBC, BC महीला और दिविय दी है और उसमें आप सफल हो गया है तो आपका जो रेइस्टेशन पड़किरिया है वो शुरू कर दी गई है तो आप एक ब्यारती कुछ कुल 12 कॉलेजों में जो कॉलेजों का वो चैन कर सकते हैं यह इसलिए दिया गया है कि अधिक से अधिक कॉलेजों का जो निर्देश दिया गया चैन करने के लिए ताकि छात्रों का जो नामंकन की पड़किरिया वो सुनिचित हो सके तो दोस्तों अगर आप अपना नामंकन भी एट कोर्स में करवाना चाहते हैं कम पैसे में सरकार के दुआरा जो करवाई जा रही है तो आप जल्दी से अपलाई कर लें क्य आता है और यह वीडियो को जादे से जादे सेर करें ताकि दूसरों को भी जानकारी हो क्योंकि जो भी छात्रवं छात्रा है पास किये होंगे वह इंतिजार जरूर कर रहे होंगे कि कब इनका जो नोटिफीकेशन है रिजिस्टेशन ऑल्लान करने का वो डेट कब आएगा तो अब देर खत्म हो चुकी है और डेट आ चुका है एक सितंबर से बारह सितंबर के बीच में आप अपना पंजियन रिश्टेशन कर सकते हैं और एक अभियारती बारह कोलेजों में जो अपना चयान हो कर सकते हैं तो और इसका जो पर्थम में लिस्ट आएगा नामंकन प हैं तो जल्दी से अपलाई कर लें क्योंकि इसके अलावे कोई दूसरा डेट आने वाला नहीं है तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें लाइक करें और जादे से जादे से शेयर करें और मैं आपको दोस्तों बता दूं कि इस च जाल मिलते हैं आगले वीडियों में